Hello friends, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ hari mirch ka qeema की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। hari mirch ka qeema सुनने में ही कितना मज़ा आ रहा है ना, तो खाने में तो ये और भी ज़्यादा लजीज होता है। तो फ्रेंड्स चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर मैंने लिया है कीमा, बफेलो कीमा है और इसको मैंने लिया है 500 ग्राम। अच्छे से वॉश करके मैंने इसे धो लिया था। और यहाँ मैंने ली है प्याज, तीन से चार मैंने मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से कट कर लिया है। और मैंने यहाँ पर ली दस से बारह मैंने यहाँ पर ली है hari mirch, इनको मैंने बारीक कट कर लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है टू टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर और टू स्पून भर के मैंने यहाँ अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है। और यहाँ पर वन टीस्पून मैंने यहाँ पर लिए है हल्दी और मैंने यहाँ नमक लिया है स्वाद के अनुसार। और यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, तो यहाँ पर दो मैंने यहाँ लाल मिर्च ली है सूखी वाली और वन टीस्पून मैंने यहाँ ज़ीरा लिया है और दस बारह मैंने यहाँ काली मिर्च ली है, दो लौंग है और एक बड़ी इलायची है। और यहाँ मैंने लिया है हरे धनिए की एक कटोरी भर के। तो चलिए फ्रेंड्स हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पर रखा हुआ है कुकर और अब हम इसके अंदर जो है वो डालेंगे ऑयल। तो यहाँ मैंने डेढ़ सौ ग्राम के करीब इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे खड़े गरम मसाले जो हमने लिए थे वो गरम मसाले ऐड कर देंगे। और साथ ही हम इसमें तोड़ कर जो सूखी मिर्च ली थी वो भी ऐड कर देंगे और इनको हल्का सा चटकने देंगे। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे दो तीन तेज़ पत्ते। ये मैं आपको बताना भूल गई थी तो अब मैं आपको बता देती हूँ। दो तीन मैंने यहाँ तेज़ पत्ते ऐड किए हैं। तो सारे खड़े गरम मसाले हमारे जो हैं वो अच्छे से सौटे हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज जो हमने काट कर रखी थी वो प्याज हम इसमें ऐड कर देंगे और प्याज को हम चलाते हुए लाइट गुलाबी होने तक अच्छे से पकाएंगे। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे नमक और नमक डालकर हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे जब तक कि हमारी प्याज का जो कलर है वो चेंज ना हो जाए तब तक। तो चार से पाँच मिनट लगे हैं हमें प्याज को इस तरह से लाइट पिंक करने में और प्याज हमारी हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। और अदरक और लहसुन का पेस्ट डालने के बाद साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे कीमा। और कीमा डालने के बाद हम इसे अच्छे से भूनेंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं इसे हम जैसे जैसे चलाते जा रहे हैं वैसे इसका जो कलर है वो चेंज होता जा रहा है। कलर चेंज होने के साथ साथ इसमें से जो पानी रिलीज़ होगा उसको भी हमें अच्छे से पकाना है और उस पानी को सूखने तक हम इसमें सारे मसाले ऐड करते जाएंगे और हम जो कीमे को है अच्छे से भूनते जाएंगे। तो गाइस कुछ ही टाइम में हमारे जो कीमे का पानी है वो सूखने लगा है और अब हम इसमें मसाले ऐड करते जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर जो सूखे मसाले लिए थे, hari mirch ली थी, वो सारे हम इसमें ऐड कर देंगे। और मसाले ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले भी अच्छे से भुन जाएंगे और हमारा जो कीमा है वो भी अच्छे से भुन जाएगा।
तो सारे मसाले कीमे में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और इसे ढककर हमें पकाना है दो से तीन मिनट। तो यहाँ दो से तीन मिनट हो चुके हैं और अब हम इसे चलाकर देख लेते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं हमारे जो कीमे का पानी था वो सारा ड्राई हो चुका है। तो बस हमें इतना ही इसको इस टाइम पकाना है, लेकिन हमारा कीमा जो है वो अभी गला नहीं है, वो अभी कच्चा है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो पानी हमें उतना ऐड करना है जिससे कि हमारा जो कीमा है अच्छे से गल जाए। तो यहाँ मैंने एक से डेढ़ गिलास के करीब इसमें पानी ऐड किया है और पानी को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से चला लेंगे। और अच्छे से चलाने के बाद हम इसे इस तरह से कवर कर देंगे ढक्कन से। और कवर होने के बाद हम इसे कम से कम चार से पाँच सीटी आने तक अच्छे से पकाएंगे। तो कुकर में सीटी हम आने देते हैं, तब तक हम देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है पिसा हुआ गरम मसाला, इसे हम लास्ट में ऐड करेंगे। तो चलिए अब हम देख लेते हैं हमारे कुकर में पाँच सीटियाँ आ चुकी हैं और उसके बाद हम इसे खोलकर चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं गैस को मैंने कर दिया है ऑफ। गैस को ऑफ करने के बाद जो इसका प्रेशर है उसे हम निकाल देंगे। तो प्रेशर निकलने के बाद हम इसे खोल कर चेक कर लेते हैं कि हमारा जो कीमा है वो कैसा हुआ है। तो गाइज़ ये देखिए बिल्कुल सही टाइम पे हमने जो कुकर को है खोला है, वरना अगर इस थोड़ी देर हम इसे और पकने देते ना तो ये नीचे से जल जाता। एकदम परफेक्ट टाइम पे हमने इसे खोल दिया है और अब हम इसे चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे जिससे कि इसका तेल और मसाला अलग हो जाए और हमारा जो कीमा है वो अच्छे से भुन जाए। माशाअल्लाह बहुत ही बढ़िया सी इसमें से अभी से खुशबू आ रही है, लेकिन जब हम इसे भूनेंगे ना तब इसमें से और बढ़िया खुशबू आएगी। बहुत ही मज़े का ये कीमा लगता है। सो गाइस चलिए इसे लगातार चलाते हुए हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं इसे भूनते हुए हमें कम से कम पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और अब जो है वो इसका जो तेल है वो अलग होने लगा है, लेकिन अभी इसे हम थोड़ा सा और भूनेंगे जिससे कि ये अच्छे से भुन जाए, इसका जो कच्चापन है वो सब निकल जाएगा और हमारा जो कीमा है बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगा। तो गाइस हमारे कीमे में जो है वो तेल अच्छे से अलग हो चुका है और कीमा हमारा बहुत ही बढ़िया से भुन गया है। तो अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे हल्का सा ग्रेवी के लिए, क्योंकि एकदम सूखा अगर कीमा होगा तो वो रोटी के साथ तो खाया भी नहीं जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें हल्का सा पानी ऐड करेंगे और पानी डालकर हम इसमें ग्रेवी जो है उसे बनाएंगे। तो हमें ज़्यादा पतला इसको नहीं रखना है, इसे हम थोड़ा थिक रखेंगे क्योंकि जो कीमा होता है वो भुना हुआ ही होता है ज़्यादातर। तो उसी हिसाब से हम इसमें हल्का सा पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने आधे से भी आधा ग्लास इसमें पानी ऐड किया है और उसके बाद हम इसमें अच्छे से खौल आने देंगे। तो गाइस ये देखिए तीन से चार मिनट के बाद लो फ्लेम पर पकाने के बाद हमारा जो कीमा है, वाह कितना बढ़िया इसका कलर आया है और माशाअल्लाह बहुत ही बढ़िया सी इसमें से खुशबू भी आ रही है। तो आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन, कितना लाजवाब हमारा जो कीमा है बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला। तो एंड में हम इसमें लगा देते हैं चार चांद, मतलब हम इसमें जो है हरा धनिया ऐड कर देते हैं। हरा धनिया डालने के बाद तो इसका जो कलर है माशाअल्लाह बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगता है ये दिखने में। तो समझ लीजिए एकदम से चार चांद लग जाते हैं हमारी जो सब्ज़ी होती है उसमें, सालन जो होता है उसमें। तो आप देख सकते हैं धनिया डालने के बाद इसका जो लुक है वो तो एकदम चेंज हो गया है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़े का है। वो फ्रेंड्स मैं आपको बार बार बता रही हूँ क्योंकि आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि जब तक आप इसे बनाएंगे नहीं तब तक आपको भी नहीं पता चलेगा कि ये कितना स्वादिष्ट है। तो आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और सबको खिलाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। हमारे यहाँ तो सबको बहुत पसंद आता है। तो हमारा जो कीमा है बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए हम इसे डिश आउट कर लेते हैं।
तो इस बाउल में मैंने इसको डिश आउट कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये दिख रहा है है ना? यार इसे देखते ही ना मुँह में पानी आ गया, सच में बहुत ही ज़्यादा मज़े का ये जो कीमा है बनकर तैयार हुआ है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं, है ना एकदम लजीज। माशाअल्लाह। तो फाइनली हमारा जो कीमा है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो फाइनल टच हम इसको दे देते हैं, यानी कि हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से और डाल देते हैं। तो गाइज़ हमारा hari mirch ka qeema जो है वो बनकर एकदम तैयार हो चुका है खाने के लिए। तो गाइज़ आप भी इसे अपने घर में ज़रूर से बनाइएगा और सभी को बहुत ही पसंद आएगा। हमारे यहाँ तो ये सबको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप भी इसे अपने घर में बनाइए और सबकी फेवरेट रेसिपी जो है उनमें शामिल कर लीजिए इसको भी, क्योंकि ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो आप इसे अपने घर में बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस करें जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो गाइज़ हंसते मुस्कुराते रहिए और अपने घरों में इस तरह की रेसिपीज़ जो हैं वो बनाते रहिए और सबको खिलाते रहिए। और हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।